Hello everyone, welcome to Abhipsa Education For Excellence mission 2023 में आपका फिर से एक बार स्वागत है। क्वेश्चन नंबर फोर तक करवा लिया था, आज question number five, question number six, question number seven करा के ये अध्याय को हम लोग खत्म कर देंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे देखना, फाइव सिक्स सेवन मैं करवाता हूँ। तो चलो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे हम लोग, हम लोग ध्यान से देखेंगे क्या दिया है। एक नया कंसेप्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। जो पिछला एक दो तीन चार क्वेश्चन मैं करवाया हूँ, एक दो तीन चार, वो एक अलग कंसेप्ट की बात है। पांचवा और छठवां ये एक अलग कंसेप्ट की बात करूंगा, और सातवां जो कि इस क्वेश्चन से थोड़ा सा मिलता रहेगा बट थोड़ा सा अलग है, तो हम लोग इसकी बात करने वाले हैं। तो देखो क्या दिया है, वक्र y बराबर x घात तीन माइनस एक्स प्लस एक की स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु पर ज्ञात कीजिए जिसका निर्देशांक दो हो। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता यहाँ पे है, स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करना है। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता देख लो कैसे करते हैं। ये क्वेश्चन भी स्पर्श रेखा की प्रवणता पे है, ये भी है, तो ध्यान से देखना। तो सबसे पहले क्या है, वक्र का समीकरण क्या दिया हुआ है, जो दिया हुआ है ये है वक्र का, वक्र का समीकरण। वक्र का समीकरण ये दिया हुआ है, ये मेरे को वक्र का समीकरण क्या दिया हुआ है, y is equal to x की power three minus x plus one. ये क्या है वक्र का समीकरण। वक्र की प्रवणता आप लोगों को, सॉरी, स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालना मैं सिखा रहा हूं। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता के लिए क्या जरूरी है, तो सबसे पहले आप इसको डिफरेंशिएशन कर दो, डिफरेंशिएशन कर दो। यहां पे क्या दिख रहा है, y is equal to, यहां पे क्या दिख रहा है, x, तो x के सापेक्ष करना। Y is equal to कुछ भी दिखे उसके सापेक्ष करना। यहां पे क्या है, x, तो x के सापेक्ष आप लोग डिफरेंशिएशन कर दो, dy by D x, इसको भी डिफरेंशिएशन कर दो, d, d by d x, इसको करना है ना। यहाँ पे मैं y को d by D x किया, मतलब y को x के सापेक्ष डिफरेंशिएशन और इतने को x के सापेक्ष डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ, x की घात तीन माइनस एक्स प्लस वन। या आप लोग को मैं सिखा रहा हूँ स्पर्श रेखा की प्रवणता कैसे करते हैं। तो जो भी आप लोग को समीकरण दिया होगा उसको डिफरेंशिएशन कर देना। यहाँ पे जो लिखा हो, यहाँ पे x लिखा है तो x के सापेक्ष, t लिखा है तो t के सापेक्ष। तो ठीक है, मैं अगर मैं इसको डिफरेंशिएशन करता हूँ तो मुझे बदले में क्या मिलता है, यहाँ पे देखो x की घात तीन, इसको ऐसे तोड़ के लिख दो, d by d t, d by d x, sorry, x की घात तीन माइनस ये d बाई डी एक्स को अंदर गुणा कर रहा हूँ बस, d by d x, x direct भी कर सकते थे, डायरेक्ट भी कर सकते थे, d by d x one. हम लोग पहला क्वेश्चन है ना इस टाइप का, तो हम लोग पूरा करके लिखेंगे ये। अब इसको यार डिफरेंशिएशन कर लोगे क्या आप लोग, डिफरेंशिएट कर लोगे क्या, तो d y by d x, ठीक है, x की घात तीन का क्या होगा, three x square, three x square, three x square minus d x by d x, x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, x का डिफरेंशिएशन वन होता है, प्लस ये कांस्टेंट है, एक कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन जीरो होता है। यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाया हो अगर कोई पूछ रहा होगा तो d by d x, x की पावर n का मैं फॉर्मूला लगाया हूँ, n x की पावर n माइनस वन, ये फॉर्मूला लगाया हूँ, बार बार अब नहीं बताया जाएगा। ठीक है भाई, यहाँ पे n क्या था, तीन था, n सामने आ गया तो थ्री एक्स, n में एक घट गया तो तीन माइनस एक दो हो जाएगा। यहाँ पे माइनस, यहाँ पे x की पावर कुछ नहीं है तो वन है, तो यहाँ पे यही वाला फॉर्मूला लगा लो तो क्या होगा, वन सामने आ जाएगा, one into x, one minus one हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो होता है, और x की पावर जीरो हो जाएगी तो किसी की भी घात जीरो होता है तो वन होता है, जीरो को छोड़ के। प्लस यहाँ एक अचर पद है, अचर पद का क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आया, d y, d y by d x, d y by d x क्या आया, three x square, three x square minus one. अब मेरे को स्पर्श रेखा की प्रवणता कौन से निर्देशांक में ज्ञात करना है, x निर्देशांक दो में, मतलब यहाँ पे मेरे को x की जगह दो पुट करना है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा स्पर्श रेखा की प्रवणता, यहाँ पे मैं लिखा स्पर्श, स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा की, की प्रवणता, स्पर्श रेखा की प्रवणता कब आप लोग को निकालना है, क्या है निर्देशांक, जब x का निर्देशांक दो, मतलब स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर दो पर, x बराबर दो पर, मतलब यहाँ पे जहां पे भी x है, ये वाले x को छोड़ के भाई, ये ये अलग x है, ये अलग है, ये तो इसके सापेक्ष कर रहे हैं, तो यहाँ पे जहां पे भी x है वहां पे दो लिख दो, तो ये आएगा, यहाँ पे आएगा dy by D x, यहाँ पे अगर मैं x की जगह दो लिख दूं तो ये तीन, दो की घात दो माइनस एक आया, x की जगह दो लिख दिया। अगर यहाँ पे बोलता है x का निर्देशांक पांच है तो x बराबर पांच लिख देते हैं, है ना, और यहाँ पे x की वैल्यू फिर पांच पुट कर देते हैं, तो dy by D x यहाँ पे आया तीन गुणा दो की घात दो होता है चार माइनस एक, तो यहाँ पे क्या आने वाला है आप लोग बता सकते हो क्या, चार तिया बारह माइनस एक, कैलकुलेटर उठाओ क्योंकि ये बहुत भयंकर कैलकुलेशन है, बारह माइनस एक होता है ग्यारह, तो ये आ गया। तो ये क्या आ गया, स्पर्श रेखा की प्रवणता आ गई, ये है स्पर्श रेखा की प्रवणता, स्पर्श रेखा की प्रवणता आ गई। तो ऐसे करते हैं आप लोग, तो ऐसे करके सॉल्व करते हैं। तो जब कभी भी आप लोग को स्पर्श रेखा की प्रवणता पूछे, उसका मतलब आप लोग को यहाँ पे एक समीकरण दे दिया रहेगा और किस निर्देशांक पे अगर आप लोग को निकालना है बोला तो यहाँ पे दे दिया रहेगा। क्लियर है क्या? सेम क्वेश्चन ये वाला है, साथ में करेंगे, यहाँ पे डिफरेंशिएशन करना इंपॉर्टेंट है। अब इसको मैं पेन अपना गुलाबी काली करता हूं, ध्यान से देखो। वक्र ये दिया हुआ है, यानी वक्र का मेरा क्या दे दिया है, एक समीकरण दे दिया है जहां पे x बराबर दो नहीं है।
X बराबर दो नहीं है के x बराबर दस पर स्पर्श रेखा की प्रवणता आप लोग को देखना है। ये एक एक सिंगल अपना हमारा समीकरण है, यहाँ पे ध्यान से देखो, ये हमारा एक समीकरण है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये जो वक्र y के x बराबर दस पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करनी, मतलब अभी भी स्पर्श रेखा की प्रवणता किए थे, सेम करना है। यहाँ पे बोल रहा है x बराबर दो नहीं रख सकते, हाँ, क्योंकि अगर x की वैल्यू अगर मैं दो रख दूं तो दो में से एक गया एक होगा, और दो माइनस दो जीरो हो जाएगा, तो एक बटा जीरो हो जाएगा। और जब कभी भी अंश बटा हर होता है, हर में जीरो होता है तो वह अपरिभाषित हो जाता है, अपरिभाषित हो जाता है। ये क्या हो जाएगा, अगर मैं x की वैल्यू दो रख देता, ये बोला है, अगर नहीं बोलता और x is equal to two रखता तो ये संभव ही नहीं था। अगर x की वैल्यू मैं दो रख दूं तो ये हो जाएगा टू माइनस टू, और दो में एक गया एक, और टू माइनस टू जीरो होता है। अगर हर में जीरो आ गया तो ये अनंत हो जाता है, इन्फिनिटी, तो फिर परिभाषित नहीं है। तो ये बता दिया x बराबर दो के लिए परिभाषित नहीं है, नॉट इज इक्वल टू बोल दिया x not is equal to दो रे भैया x बराबर दो पर परिभाषित नहीं है, बता दिया। हम लोग को किसमें करना है पूरा कंसंट्रेशन इसमें देखो यार, हम लोग को क्या है क्या है उससे कोई मतलब नहीं है। हम लोग को क्या है, वक्र का समीकरण चाहिए, वक्र का समीकरण मिल गया। कहां पे निकालना है प्रवणता x के किस निर्देशांक पे, तो x बराबर दस पर, बस खत्म। अब हम लोग ज्यादा आगे की बात ही नहीं करेंगे। तो वक्र का समीकरण क्या है, चलो मेरे से पहले करना, वक्र का, वक्र का समीकरण, अगर आप लोग को वक्र का समीकरण दिख रहा है तो वो क्या है, y is equal to x minus one upon x minus two. मैं बोला जो इधर दिख रहा होगा ना, y is equal के बाद उसके रिस्पेक्ट में करेंगे तो x दिख रहा है तो x के सापेक्ष डिफरेंशिएट करेंगे। तो यहाँ पे इस y को मैं x के सापेक्ष डिफरेंशिएट कर रहा हूं, सिमिलरली इस पूरे को मैं x के सापेक्ष डिफरेंशिएट कर रहा हूं, x माइनस वन ये x माइनस टू। अब आप लोगों को एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, एक फॉर्मूला मैं u अपॉन we का फॉर्मूला लिखाया हूं, जब du, यहाँ पे इसको अच्छे से लिखता हूं, d by d x u upon v होता है, इसका मैं फॉर्मूला लिखाया हूं, और वो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार है कि जो नीचे वाला है उसका स्क्वायर कर देना, नीचे वाला और पहले वाला मतलब ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन माइनस ऊपर वाला एज इट इज नीचे वाले का डिफरेंशिएशन। ये होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूले को मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ, तो ये मेरा u हो गया और ये मेरा v हो गया, तो फॉर्मूला लगा रहा हूँ, तो ध्यान से देखना। Dy dy by dx is equal to, अब मैं फॉर्मूला लगा रहा हूं ना, तो क्या है बटे, यहाँ बटे में v स्क्वायर, v मेरा नीचे वाला होता है तो x माइनस टू, ये x माइनस टू का स्क्वायर। फिर क्या होता है, v ऐसे लिख दो, v क्या है u अपॉन v होता है, v नीचे वाला होता है, ये v लिख दो, v है x माइनस टू इंटू U का differentiation d by d x x minus one, x minus one minus minus क्या है u, u क्या है ऊपर वाला x माइनस वन, फिर क्या है डिफरेंशिएशन किसका कर दो, v का कर दो, और v क्या है x माइनस टू, ये x माइनस टू, ये हो गया पूरा कलाकारी का है। अब dy by D x, अब मैं डिफरेंशिएशन डायरेक्ट करूंगा, ये तो ऐसी हो जाएगा x minus two into x minus one का डिफरेंशिएशन कर रहा हूं, तो पहले x का डिफरेंशिएशन करूंगा, x का डिफरेंशिएशन वन होता है माइनस, इस वन का डिफरेंशिएशन करूंगा, वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो, माइनस यहाँ पे क्या है x माइनस वन को ऐसे उतार लिया। अब डिफरेंशिएशन x का करूंगा तो x का डिफरेंशिएशन वन होता है माइनस दो मेरा कांस्टेंट है, दो मेरा कांस्टेंट अचर पद है, उसका डिफरेंशिएशन होता है जीरो अपॉन ये क्या बचा x माइनस टू का होल स्क्वायर। ध्यान से बस देखते रहना, आंसर आ गया dy by D x, ये होगा x minus y, one minus zero क्या हो जाएगा वन, वन मल्टीप्लाई इतना करूंगा तो ये आएगा x minus two minus one minus zero, ये सॉरी वन माइनस जीरो है ना, वन माइनस वन तो नहीं बोला, वन माइनस जीरो वन आएगा, वन का मल्टीप्लाई x माइनस टू से करूंगा तो x माइनस टू आएगा, ये माइनस का माइनस वन माइनस जीरो होगा वन, और वन का मल्टीप्लाई अगर मैं इससे किया तो ये आ जाएगा x माइनस वन, और नीचे में क्या चल रहा है x माइनस टू का होल स्क्वायर। ठीक है, अब क्या बोला है हम लोग को x बराबर दस पर चाहिए, x बराबर दस पे, तो आप लोग लिखेंगे स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर दस पर, पूरा लिखेंगे। यहाँ पे मैं क्वेश्चन वन में लिखा है स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर दो वहां पे था, यहाँ पे x बराबर दस, तो मैं बस सिंपली क्या करूंगा x की जगह x की जगह दस पुट कर दूंगा, तो क्या हो जाएगा दस माइनस दो हो जाएगा आठ, माइनस दस में एक गया हो जाएगा नौ, दस में दो गया आठ, और आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौसठ, आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौसठ, तो नौ सॉरी आठ माइनस नौ क्या हो जाएगा माइनस एक हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है मतलब नौ में आठ गया एक बचेगा, और प्लस माइनस में बड़ी संख्या का चिन्ह लेते हैं, तो देखो बड़ी संख्या क्या है नौ, नौ के आगे क्या है माइनस, तो माइनस का चिन्ह माइनस एक बटा चौसठ, ये मेरा है आंसर, माइनस एक बटा चौसठ है मेरा आंसर। मतलब स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर दस पर माइनस एक बटे चौसठ होगी, और इससे पहले स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर दो पर ग्यारह होगी। तो ये स्पर्श रेखा की प्रवणता वाला कंसेप्ट हो गया। और ये लास्ट क्वेश्चन आज का, तो आप लोग को मैं ये लास्ट क्वेश्चन देखो क्या है पहले ये बता देता हूं। इसमें स्पर्श रेखा की प्रवणता नहीं ज्ञात करना है, इसमें क्या करना है स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है, समीकरण ज्ञात करना अभी बता देता हूं। तो हम लोग इस अध्याय में देखो क्या क्या सीखे।
क्षेत्रफल निकालना सीख गए, ठीक है, आयतन निकालना सीख गए, ठीक है, मतलब क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है वो सीखे, आयतन किस दर से बढ़ रहा है वो सीखे निकालना, और एक क्वेश्चन में त्रिज्या किस दर से बढ़ रही है वो भी निकालना सीखे। उसके बाद स्पर्श रेखा की प्रवणता सीखे। अब यहाँ पे स्पर्श रेखा का समीकरण सीख रहे हैं। स्पर्श रेखा का समीकरण सेम अभी तक जो करते आए हैं इससे पहले वाले क्वेश्चन में, यहाँ तक, यहाँ तक जहाँ पे वैल्यू पुट नहीं करें, यहाँ तक सेम करना है, यहाँ तक सेम करना है। देखो यहाँ तक, यहाँ तक आप लोग सेम करेंगे। ये वाला लाइन के बाद ये वाला लाइन जो है ना, ये बस चेंज होगा, बाकी यहाँ तक सेम करना है। तो ये सेम रहेगा और ये ऐसे करके सेम रहेगा। स्पर्श रेखा की प्रवणता ये नहीं लिखना है क्योंकि हम लोग को स्पर्श रेखा की प्रवणता नहीं पूछी, ठीक है। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता तक जो जो करे वो सब आपको यहाँ पे करना है। तो ध्यान से देखना आप, ध्यान से देखना। तो मैं सॉल्व लिखा, वक्र का समीकरण क्या है, वक्र, वक्र का, वक्र का समीकरण, वक्र का समीकरण क्या दिया है, अगर कोई बता सकता है तो बता दो। X की power two by three plus y की पावर टू बाई थ्री बराबर बराबर दो, ये दिया हुआ है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां तो x भी है y भी है, x के सापेक्ष करना, x के सापेक्ष, x के सापेक्ष मैं क्या कर रहा हूं, डिफ्रेंशिएशन कर रहा हूं x के सापेक्ष दोनों पक्षों में, d by d x, x की पावर टू बाई थ्री, यहाँ पे ध्यान से देखना ना, y की पावर टू बाई थ्री, यहाँ पे एक आप लोगों का कंसेप्ट का टेस्ट होगा, d by d x, दोनों पक्षों में मैं x के सापेक्ष क्या किया, अवकलन कर रहा हूँ, ठीक। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, इसको तोड़ लेता हूँ, d by d x, x की power two by three plus d by d x y की power two by three is equal to, इसका दो का डिफ्रेंसिएशन तो जीरो होगा, ध्यान से देखना। यहाँ पे x और जो y है ना मेरा, इसको कांस्टेंट नहीं मानेंगे। यहाँ पे x और y दिया है तो मेरा y कांस्टेंट नहीं रहेगा, x के सापेक्ष कर रहे हैं तो x तो कांस्टेंट हो ही नहीं सकता। यहाँ पे आप लोग y कांस्टेंट है मत बोलना, बोलना मत कि सर x है, x के सापेक्ष कर रहे हैं तो यहाँ पे तो y है तो इसको जीरो कर देंगे, नहीं, y डिपेंडेंट है x पे, ठीक है। यहाँ पे देखो, अगर मैं y की वैल्यू निकालूं, इसको उधर कर दूं तो मेरा y x पे डिपेंडेंट होगा, तो ये y जो है ना वो कांस्टेंट नहीं है, जीरो मत करना, इसका भी डिफरेंशिएशन होगा x मान के। कैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो ये क्या आ गया, यहाँ पे वही x की पावर n वाला फॉर्मूला लगा दूंगा, तो x की पावर n का डिफरेंशिएशन क्या होता है, n, n की वैल्यू है two by three, two by three x की पावर n माइनस वन, मतलब two by three, two by three minus one, फिर क्या है प्लस, अब y ये x के सापेक्ष है तो ये y आ गया, तो इसको x मान लो, इसको x मान लो, तो यहाँ पे क्या होगा, x की पावर यहाँ पे, हाँ यहाँ पे x की पावर टू बाई थ्री क्या होगा, देखो टू बाई थ्री, X नहीं लिखूंगा, जिसको मानते हैं उसको लिखता हूं। तो ये क्या हुआ, y, y की power two by three minus one. अब उधारी चुकाऊंगा, ये तो x है नहीं, मैं तो x माना हूं, तो इसका उधारी चुकाएंगे। तो जिसको x मानते हैं, किसको माना, y को, उसको एक बार डिफरेंशिएट कर देते हैं, ये आया। बस ध्यान से देखते रहना। अब इसको मैं अगर सॉल्व करता हूं तो दो बटा तीन एक्स, इसको लघुत्तम निकाल लोगे, दो बटा तीन माइनस एक, तीन उधर जाएगा तो माइनस एक बटा तीन, ये सिंपल लघुत्तम है भाई, तीन लघुत्तम आएगा, दो माइनस तीन रहेगा तो माइनस एक बटे तीन, इतना आप लोग लघुत्तम आप लोग को आना चाहिए। प्लस दो बटा तीन वाई की पावर, यहाँ पे भी लघुत्तम निकालोगे तो माइनस एक बटा तीन आएगा d y by d x is equal to zero. Clear है। अब मैं दो बटा तीन को कॉमन निकाल लेता हूँ, दो बटे तीन को मैं कॉमन निकाल लिया तो ये क्या आ जाएगा, x की पावर माइनस एक बटे तीन, ये दो बटे तीन को कॉमन निकाल लिया तो y की पावर माइनस एक बटे तीन, यहाँ पे ये भी है ना, हाँ ये भी है, d y by d x, ये ध्यान से देखो, ये यहाँ पे गुणा में है तो उधर चले जाएगा, भाग में चला जाएगा, तो जीरो बटा ये हो जाएगा, जीरो बटा ये हो जाएगा, तो इसको मैं उधर फेंक दिया तो जीरो बटा कुछ भी होता है तो क्या हो जाएगा, वो तो पूरा जीरो हो जाएगा। मैं उस तरफ इसको भेज दिया तो ये क्या हो जाएगा, जीरो बटा दो बटा तीन, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो गुणा ये ऐसे ऊपर चले जाएगा तीन बटा दो, तो तीन बटा दो का गुणा जीरो से करूंगा तो जीरो ही आ जाएगा, तो इसको उधर भेज दूंगा तो जीरो ही मेरे को मिलेगा, तो जीरो ही मेरे को मिलेगा, जीरो ही मेरे को मिलेगा, इसीलिए मैं कॉमन निकाला ताकि उधर फेंकूं तो ये एक टर्म हट जाए। तो इसको उधर भेज दिया तो जीरो बचा, तो मेरे पास क्या बच रहा है, x की power minus one by three plus y की power minus one by three d y by d x is equal to zero. आप लोग को ध्यान से देखे होंगे तो मैं जब प्रवणता की बात कर रहा था तो मेरे पास ये वाला टर्म ना होना चाहिए d y by d x, तभी तो x की वैल्यू मैं इसमें रखा था, ठीक है, प्रवणता की बात किया तो, तो वही उसी प्रकार जब मैं स्पर्श रेखा की समीकरण की बात करूंगा ना तो अल्टीमेटली मैं d y by d x की वैल्यू चाहता हूँ, तो यहाँ मेरे को d y by d x की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इस टर्म को उधर कर रहा हूँ, तो ये धन में है तो उधर जाके ऋण हो जाएगा, तो ये क्या बचा, y power minus one by three d y by d x, देखो ये क्या है, प्लस में है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो माइनस एक्स की power minus one by three. Clear है कि इतनी बात, इतनी बात क्लियर है। अभी मैं कुछ चीज़ मिटाता हूँ, इसको मैं मिटा रहा हूँ, इसको, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ध्यान से देखना, इसको मैं मिटा रहा हूँ, है ना, मिटाना पसंद नहीं है पर मिटा रहा हूँ। लास्ट क्वेश्चन है ये, लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, एनर्जी बने रहनी चाहिए। तो ये क्या आ गया, ये आया। अब ये गुणा में है तो उधर जाके भाग में चला जाएगा, गुणा में तो उधर जाके भाग में चला जाएगा, तो ये हुआ d y by d x, d y by d x, ये होगा x की पावर माइनस एक बटा तीन, और ये क्या हुआ, ये माइनस में, माइनस में, और ये गुणा में उधर जाके भाग में चला जाएगा, तो y की पावर माइनस एक बटा तीन ये आया। अब हम लोग को क्या बिंदु क्या दिया हुआ है, ये जो पहला जो बिंदु रहता है ना, ये x रहता है, x का, x का निर्देशांक रहता है और ये y का। तो x बराबर एक दिया हुआ है मेरे को, ये देखो ये x बराबर एक है, पहला वाला x, x कोऑर्डिनेट रहता है और ये दूसरा वाला y, तो y बराबर एक दिया है। तो यहाँ पे ध्यान से देखना, इसमें dy by D x, इसमें हम लोग को क्या दिया है, किस बिंदु पे हम लोग को स्पर्श रेखा का समीकरण याद करना है, एक कॉमा एक। तो यहाँ पे एक कॉमा एक x की जगह डाल दो और y की जगह, तो ये माइनस एक की घात माइनस एक बटा तीन और यहाँ पे एक की घात माइनस एक बटा तीन, माइनस एक बटा तीन। अब एक ये माइनस का माइनस, एक की घात कुछ भी हो एक मिलेगा, एक की घात कुछ भी हो एक मिलेगा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, माइनस एक बटा एक को माइनस एक लिख सकता हूँ। हाँ भाई लिख सकता हूँ, क्योंकि हर में एक होता है उसका कोई मतलब नहीं होता, दो को दो लिखते हो ना, दो बटा एक थोड़ा लिखते हो, तो ये हो गया। तो यहाँ तक पहला स्टेप हुआ। एक लास्ट दो चार लाइन आप लोग को बस करना है, दो चार लाइन क्या करना है वो अभी मैं बता रहा हूँ, इसको हटा देता हूँ। अब हम लोग क्या करते थे, स्पर्श रेखा की प्रवणता हम लोग निकालते थे। यहाँ पे स्पर्श रेखा का समीकरण करेंगे, स्पर्श रेखा का समीकरण करेंगे और आ गया मेरा ये आंसर आ गया। स्पर्श रेखा का समीकरण करेंगे, इसको मिटाने में थोड़ा सा टाइम लग गया, ठीक है। तो यहाँ पे dy by D x की वैल्यू हम लोग को लाना रहता है, स्पर्श रेखा का समीकरण, और जो हम लोग को निर्देशांक दिया रहता है x और y की वैल्यू, उसको पुट करके हम लोग को dy by D x की वैल्यू निकालने लिए होती है। अब यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा का समीकरण। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होता है, स्पर्श रेखा का समीकरण y minus y one d y by d x, कहाँ पे निकाल रहे हो आप, एक्स वन वाई वन और यहाँ पे x माइनस एक्स वन। ये आप लोग याद कर लो, ये आप लोग को याद कर लो, ये आप लोग को याद करना है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ये जो पहला वाला है ना, x का बिंदु रहता है, x का, इसको x बोलो या x1 बोलो, ठीक है। ये x1 है और ये क्या है, y1 है। तो यहाँ पे y, y1 की वैल्यू क्या है, वन, ठीक है। ये क्या आ गया, dy by d x, x one क्या है, वन कॉमा वन, यहाँ पे क्या आ गया, x माइनस एक्स वन की वैल्यू क्या है, वन, यहाँ पे y one की वैल्यू है वन। तो इसकी वैल्यू निकाले हैं क्या, वन कॉमा वन पे, ये हम लोग निकाले हैं, देखो वन कॉमा वन पे माइनस वन आ गया, तो ये y माइनस वन, इस पूरे की वैल्यू हम लोग माइनस वन निकाले हैं, देखो माइनस वन, माइनस वन, ये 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 माइनस वन निकाले हैं वन कॉमा वन पे, ये ये आप लोग को याद करना है ना। और एक्स वन वाई वन ये दिया हुआ है, एक्स वन वाई वन दिया हुआ है, तो इसकी वैल्यू माइनस वन आ गया और ये क्या है, एक्स माइनस वन।
ठीक है, अब आंसर आ गया y minus one is equal to minus एक का गुणा x से करूंगा तो माइनस और प्लस माइनस हो जाएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा। अब माइनस एक का गुणा माइनस एक्स से करूंगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, पक्षांतर कर दे रहा हूँ, तो y माइनस एक, x को इधर लाया तो प्लस एक्स हो जाएगा, प्लस वन को इधर लाया तो माइनस वन हो जाएगा। तो फाइनली आंसर क्या आ गया, ऐसे करके सिस्टमेटिक ढंग से लिख देता हूँ पहले x वाले को, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आंसर मेरा क्या आया, x plus y, x plus y minus एक माइनस एक माइनस दो इज इक्वल टू जीरो। ये आ गया आंसर। ये है स्पर्श रेखा का समीकरण। तो देखो यहां तक हम लोग, यहां तक हम लोग तो पूरा निकाल के आते हैं, प्रवणता में भी और समीकरण में भी, स्पर्श रेखा की प्रवणता और समीकरण में। यहाँ पे जो हम लोग को दिया रहता है x बराबर, वो वैल्यू डायरेक्ट हम लोग पुट कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे x बराबर डायरेक्ट वैल्यू पुट नहीं करे, x और y का दोनों का दिया रहता है समीकरण में, ठीक है, समीकरण है तो x और y का दोनों का हम लोग को निर्देशांक दिया रहता है, उसमें सिर्फ x का निर्देशांक दिया रहता है प्रवणता में, तो हम लोग उसको वैल्यू को पुट कर दिए, वैल्यू को हम लोग पुट कर दिए। अब स्पर्श रेखा का समीकरण, वहां स्पर्श रेखा की प्रवणता में सिर्फ x की वैल्यू पुट कर देते हैं, इसमें प्रवणता का सूत्र हुआ, तो हम लोग को y1 दिया रहेगा, x1 दिया रहेगा और ये हम लोग ऑलरेडी निकाल के लाए हुए रहेंगे, तो ऐसे करके मैं निकाल लिया। तो ये आज अध्याय खत्म, अध्याय खत्म हुआ। कैसा लगा आप लोग को कमेंट करके बताइएगा, जो भी वीडियो देखते हैं कोई भी आपका सुझाव होगा जरूर कमेंट करके बताइएगा, वीडियो कैसा लग रहा है ये आप लोग को बताइएगा। तो आप लोग ऐसा मोटिवेट करते रहोगे मेरे को तो इस टाइप के क्वेश्चन, ज़बरदस्त क्वेश्चन आगे भी भविष्य में मैं लाते रहूँगा। तो मिलता हूँ बच्चों नए अध्याय के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।